सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप अभी जानते हैं कि वर्तमान में you dice जो हम प्रतिवर्ष भरते हैं, अभी बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रही है, जिसकी अंतिम दिनांक है वो 31 अक्टूबर निर्धारित की गई है। 31 अक्टूबर निर्धारित की गई, इससे पहले पहले हमने हमें अपनी you dice पूरी कंप्लीट करनी है। यूडाइस कैसे भरते हैं उसके लिए दोस्तों मैंने पहले ही कई वीडियो जारी किए हैं। इस बार दोस्तों यूडाइस में कुछ परिवर्तन किया गया है, प्रोफेशन एक्टिविटी उसमें शामिल की गई है, जिसके तहत सभी बच्चों को पहले हमें प्रमोट करना होगा, उसके बाद हमें उसकी एंट्री करनी होगी। लेकिन कई तरह की इसमें हमारे सामने समस्याएं आ रही है, जैसे अगर किसी ने सेकंड क्लास में आयु अनुसार प्रवेश लिया है या अन्य क्लास में आयु अनुसार प्रवेश लिया है तो उसको कैसे ऐड करें, नए टीचर की जो नई ज्वाइनिंग है उनको कैसे ऐड करें टीचर्स को। तो इस तरह की समस्याओं के समाधान के लिए एक क्वेरी यानी एक prashnottri आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है, जिसमें प्रश्न भी है और उत्तर भी शामिल किए गए हैं, जो सारे के सारे यूडाइस के संबंध में ही है। बात करें यूडाइस के वीडियोस की, तो वीडियोस हमने पहले भी जारी किए हैं जिसमें सारा कवर किया है। जैसे यूडाइस में सबसे पहले अपनी प्रोफाइल को किस प्रकार आपको अपडेट करनी है, विद्यालय प्रोफाइल को, प्रोफाइल अपडेट होने के बाद आपको जो प्रोग्रेसिव एक्टिविटी है उसमें पार्ट वन के रूप में दर्शाया है किस तरह एंट्री करनी है। उसके बाद जो अगला प्रोसेस है, जैसे पार्ट टू के अंतर्गत प्रत्येक बच्चे के जी पी, ई पी और एफ, एफ पी में क्या एंट्री करनी है और कैसे करनी है, ये भी मैंने आपको बता दिया इस वीडियो के जरिए। ये वीडियो जो जारी किए गए हैं आप सभी जरूर देखें। उसके बाद टीचर मॉड्यूल भी मैंने आपको बता दिया। लेकिन कई तरह के सवाल अभी भी अगर आपके दिमाग में है तो ये वीडियो अंत तक जरूर देखें। अंत में आपको इस जो वीडियो अभी दिखाए गए हैं चार पांच वीडियो, उसका लिंक भी मिल जाएगा, जिसके जरिए आप एक्टिविटी देख सकते हैं कि किस तरह आपको ऑनलाइन प्रोग्रेस करनी है। यूडाइस की क्वेरी के संबंध में कुछ प्रश्नोत्तर यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत किए जा रहे हैं। जब आप एक एक का विश्लेषण कीजिए यानी एक एक को सुनिए तो आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले प्रश्न की बात करें, क्या विद्यालय की एकेडमिक सीजन प्रारंभ होने की दिनांक परिवर्तित की जा सकती है? जब हम यूडाइस को लॉगिन करते हैं, अगर आपने लॉगिन कर रखा है तो सबसे पहले मैनेजमेंट का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है जहाँ एकेडमिक सीजन प्रारंभ होने की और अंत होने की दिनांक लिखी जाती है। क्या इसमें परिवर्तन किया जा सकता है? अगर हाँ तो कैसे? तो आंसर है academic year start date correction will soon in school login. जल्द ही स्कूल लॉगिन पर यह उपलब्ध करवा दिया जाएगा जहां आप एडिट कर पाएंगे। इसी तरह अगला प्रश्न आता है, क्या सभी विद्यार्थियों की एंट्री अपडेशन होने के पश्चात फाइनल सबमिट करने के बाद विद्यार्थियों के डेटा को एडिट किया जा सकता है? तो यहाँ पे उत्तर है कि after finalization of progression module no change can be made by school login, यानी स्कूल लॉगिन से किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता अगर आपने फाइनल सबमिट सभी को कर दिया है तो। Further updation will be done by block login, यानी ब्लॉक एमआईएस से आप लॉगिन करवा के आप एडिट कर पाएंगे भविष्य में।
इसी तरह अगला प्रश्न आता है, ऐसा बच्चा जिनका पूर्व में किसी स्कूल में एडमिशन नहीं हुआ है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है हम सभी के दिमाग में, वो उम्र के हिसाब से सेकंड और थर्ड में न्यू एडमिशन लेना चाहता है तो उसकी एंट्री किस प्रकार होगी। तो यहाँ पे उसके लिए आंसर है कि a student which is not capture in UDISE system can be entered by block login in any class और सेक्शन, यानी उसकी एंट्री ब्लॉक लॉगिन पर ही हो पाएगी, अभी स्कूल लॉगिन पर नहीं है। तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो हमारे सभी के लिए समस्या बना हुआ था वो उसका आंसर आ चुका है। इसी तरह अगला प्रश्न है, क्या कोई अध्यापक नई भर्ती से विद्यालय में आया है तो उसकी प्रविष्टि किस प्रकार की जाएगी। तो वो भी है कि new teacher can be added by teacher module through school login, school login से टीचर मॉड्यूल में एंट्री हो जाएगी उसकी भी, तो उसके लिए भी जल्दी ऑप्शन उपलब्ध करवा दिया जाएगा। यदि कोई बालक बार बार ड्रॉप आउट हो रहा है और अभिभावक से संपर्क होने पर भी पलायन कर जाते हैं तो उसके लिए क्या है कि drop out student will exit in drop box module. तो आप सभी जानते हैं तीन तरह के मॉड्यूल दिए गए हैं, प्रोग्रेशन मॉड्यूल है, ड्रॉप बॉक्स मॉड्यूल है, इंपोर्ट मॉड्यूल है। तो इसके अंतर्गत ड्रॉप बॉक्स मॉड्यूल दिया गया है। Whenever he she approach in any school then school may pull student in their school from drop box through import module, यानी अगर किसी स्कूल द्वारा उसको ड्रॉप बॉक्स में डाल दिया गया है अब आप इसको इंपोर्ट कर सकते हैं। इसी तरह अगला प्रश्न आता है कि प्राइवेट स्कूल में इलेवेंथ में 100 से अधिक बच्चे जोड़ने हैं तो एक्सेल का फॉर्मेट अपलोड का ऑप्शन यानी सभी अपडेट मॉड्यूल में एक साथ ओपन करें। तो यहाँ पे उसका आंसर दिया गया है, a student which is not capture in UDISE system can be entered by block login any class और एनी सेक्शन। ये भी वही सेम प्रॉब्लम है जो सुबह ऊपर की ओर आपको बताई गई है कि नया स्टूडेंट आता है तो उसको कैसे हम जैसे सेकंड में थर्ड में प्रवेश लेता है तो उसकी एंट्री कैसे करनी है, तो वो भी सेम ही प्रोसेस है, ब्लॉक लॉगिन से ही होगी। विद्यार्थियों के ब्लड ग्रुप टेस्ट नहीं होने के कारण ब्लड ग्रुप का ऑप्शन में क्या भरें, तो इन गवर्नमेंट और private school medical checkup camp are organised, blood group can be filled in UDISE using medical checkup camp, यानी जो मेडिकल चेकअप कैंप हुए थे उसके अनुसार ब्लड ग्रुप है वो आपको एंटर करने हैं। अगर स्टूडेंट डाटा फाइनल होने के बाद हमें संशोधन करना है तो पुनः संशोधन हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो student data correction after finalisation may possible by block और डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल, यानी अगर आपने स्कूल लॉगिन से डाटा करेक्शन करने के बाद फाइनलाइज कर दिया है तो वो ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल से ही पॉसिबल है उसमें संशोधन के लिए। इसी प्रकार ब्लॉक स्तर पर यूडाइस प्रशिक्षण नहीं हो पाए तो पीओ स्तर पर उस प्रशिक्षण को जिला स्तर पर पूर्ण कर, कर सकता है।
तो UDISE training will organise at district, block and PO level and supporting videos can be also share through YouTube regarding UDISE online student database management system. यानी अगर आप ट्रेनिंग नहीं कर पाए हैं तो उसके लिए यूट्यूब पर वीडियो भी मौजूद है। तो यूट्यूब पर वीडियो मौजूद है जो स्टूडेंट डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम से संबंधित है, आप उसको भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है school wise, block wise, district wise PPT required, आवश्यकता है पीपीटी की। तो देखिए कि in school login required detail guideline and information is available, वो भी अवेलेबल है। नए यूडाइस कोड के लिए पुराना फॉर्म आ गया है तो उसका क्या करें? तो उसके लिए if old form are submitted for new UDISE code then school all school related required should be filled or remaining can be filled by asking related person. सभी कक्षाओं का अंतिमीकरण यानी फाइनलाइजेशन होने के बाद क्या नए विद्यार्थी को जोड़ सकते हैं? तो नए विद्यार्थी को भी नहीं जोड़ सकते, वो ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल से ही जुड़ सकता है। नवीन विद्यालय संचालित होने पर विद्यार्थी को जोड़ने का विकल्प ब्लॉक स्तर पर होने के साथ साथ क्या जिला स्तर पर भी संभव हो सकता है? तो यहाँ पे है in case of new school all class enrolment will be filled by new school if all student exit on UDISE system, otherwise done by block level office. अगला प्रश्न है कि कुछ विद्यालयों के ग्राम परिवर्तित हो जाने से क्या समाधान है इसका? तो village change is available in school management LGD mapping, यानी एलजीडी मैपिंग के अंतर्गत उसके अवेलेबल है चेंज का ऑप्शन, तो आप चेंज अगर है तो कर सकते हैं। अगला है क्या विद्यालय स्तर पर किसी विद्यार्थी की टीसी जनरेट होने के उपरांत उसी विद्यालय में पुनः एडमिशन पाँच दिवसों में किया जाए तो क्या करना है? तो after generation of transfer certificate and TC same student can be admitted in school by using import module. Import module जो दिया गया है उससे हम वापस स्टूडेंट को ले सकते हैं। इसी प्रकार डीमर्ज के लिए भी ऑप्शन डाला गया है कि अगर कोई विद्यालय डीमर्ज है, यानी डीमर्ज विद्यालय के केस में प्राइमरी विद्यालय को सीनियर सेकेंडरी में क्रमोन्नति उपरांत school affiliation board secondary higher secondary को क्या लिखें, तो इसमें आप 9999 टाइप कर सकते हैं और after allotment of actual affiliation number then should be updated in UDISE. अगला है अध्यापक के नाम, जन्मतिथि, आधार नंबर आदि में संशोधन कैसे होगा? तो to update teacher name, DOB and Aadhaar number teacher zero one form में start in teacher module. Teacher module के अंतर्गत जीरो वन फॉर्म स्टार्ट किया जाएगा, उसके अंतर्गत आप अध्यापक के नाम, जन्मतिथि, आधार नंबर में चेंजेज कर पाएंगे। क्या एक विद्यालय दूसरे विद्यालय के विद्यार्थियों को जोड़ने के लिए ड्रॉप बॉक्स में दूसरे विद्यालय का इंतजार करूंगा? तो इसके लिए है कि a student can be imported in other school from drop box by using import module. यानी एक स्टूडेंट को अगर आप इंपोर्ट करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं ड्रॉप बॉक्स से और इंपोर्ट करना चाहते हैं, in case if previous school not allow to the part that particular student, that student parents should be request to allow student status to allow import to other school. अगर उसके पेरेंट्स अनुमति देते हैं तो वो इंपोर्ट कर पाएंगे। साथ ही इसके लिए एक और बात यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इंपोर्ट मॉड्यूल के अंतर्गत किसी बच्चे को आप इंपोर्ट करना चाहते हैं तो दूसरी स्कूल के टीचर जब तक उसका डाटा कंप्लीट नहीं कर देते तब तक आप उसको हम इंपोर्ट भी नहीं कर पाएंगे। और मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न ये भी है कि किसी छात्र को अगर पांचवी कक्षा से तीसरी कक्षा में करना हो तो कैसे करें, तो ये ब्लॉक लेवल से ही संभव हो सकता है। और अगर आपका एकेडमिक सेशन भी स्टार्ट नहीं हो पा रहा है, अपडेट नहीं हो पा रहा है, तो वो भी ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट लेवल से ही अपडेट हो जाएगा। अगला प्रश्न आता है, एक राजकीय विद्यालय जिसका ब्लॉक द्वारा नया यूडाइस कोड आवंटित किया गया है यानी करवाया गया है, विद्यालय द्वारा दोनों विद्यालयों में गत वर्ष की प्रविष्टि की गई, ब्लॉक द्वारा एक विद्यालय को बंद करने का निवेदन प्राप्त हुआ है, ऐसी स्थिति में बंद करवाए जाने वाले विद्यार्थियों के विद्यालयों के विद्यार्थियों का क्या होगा? तो in case of permanent close of a particular school all student may be shifted by using drop box and import module. अगला प्रश्न है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है कि नया विद्यालय, जो भी न्यू स्कूल ओपन होते हैं, नया विद्यालय क्रिएट स्कूल मॉड्यूल में यदि ब्लॉक सेलेक्ट करते ही नीचे अलग विंडो में सारे विद्यालय शो होते हैं तो विद्यालय के दोहरे कोड आवंटन की समस्या सही हो सकती है। तो यहाँ पे आंसर है when new school UDISE creation request receive first check whether school is exit or not a current UDISE system after ensuring that process further. अगला प्रश्न आता है कि राजकीय बालिका विद्यालय में कक्षा एक से पाँच में प्रविष्टि नहीं हो पा रही है तो क्या करना चाहिए? तो जैसा कि वीडियो में आपको पहले बता चुका हूं मैं कि अगर if no student is showing in academic year then first promote all student in previous year to current year, you will get all student in current year. यानी आप पिछले सेशन के विद्यार्थी अगर इस सेशन में शो नहीं हो रहे हैं तो सबसे पहले आप उसको प्रमोट करेंगे, प्रमोट करने पर ये आप है वो करंट सेशन में यानी वर्तमान सेशन में शो हो जाएंगे। इसी प्रकार लास्ट ईयर गवर्नमेंट स्कूल का टीचर यूडाइस पोर्टल पर प्रविष्टि से छूट गया तो नई प्रविष्टि कैसे शुरू होगी? तो teacher entry is coupled with the school profile in teaching staff number. According teaching staff number, count number of teacher can be filled in teacher module. If all teacher staff enter not completed then teacher module show incomplete message, यानी incomplete message भी ऊपर शो हो जाएगा अगर आपकी सभी, सभी एंट्री कंप्लीट नहीं हुई है तो।
किसी विद्यालय को जी यूपीएस स्कूल को जीएसएस कर दिया है, इस विद्यालय में आठवीं के बच्चे नौवीं में प्रमोट नहीं हो रहे हैं, सेक्शन जनरेट करें, मैसेज आ रहा है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि in case of school upgradation first correct your school category according current situation, यानी सबसे पहले वर्तमान सिचुएशन, वर्तमान परिस्थिति के अनुसार आप स्कूल की कैटेगरी है वो बदलें, then promote your student from previous to current year, उसके बाद सभी को बच्चों को पिछले सत्र से इस सेशन में प्रमोट करें। उसके बाद अगला ऑप्शन आता है कि क्लास का वेरिफिकेशन एक साथ कैसे होगा। Each class and section will be finalize individually after all classes finalization done, finalize be below progression module to finalize all class progression, यानी सभी क्लास का वेरिफिकेशन एक साथ नहीं होगा, आपको प्रत्येक क्लास का, ईच क्लास का, यानी each class and section will be finalize individually, अलग अलग करना होगा। सब सभी क्लासों का फाइनलाइज डन हो जाएगा तो आपके प्रोग्रेशन मॉड्यूल में ये शो भी हो जाएंगे। प्राइवेट स्कूल का कार्य जल्दी करवाने के लिए आरटी पोर्टल पर पॉपअप का विकल्प आ रहा आ जाए। आरटी पर कार्य करने से पहले यूडाइस कंप्लीट होना जरूरी हो। पीओ, इसके लिए पीओ रिस्पॉन्सिबल है, PO is responsible to aware all government and private school school to fill UDISE data entry. तो दोस्तों कुछ ये थी मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें यूडाइस के संबंध में। तो यूडाइस का दोस्तों तो मैंने शुरुआत में आपको बताया है कि कुछ पहले ही मैंने वीडियो जारी करके आपको बता दिया है। उम्मीद है साथियों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन।